नमस्कार दोस्तो अगर मन में लालच, जलन, स्वार्थ और आलस रहेगा तो सफल होना नाम्मुन किन रहेगा नमस्कार दोस्तो रधे रधे स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल के विराशी फल में आज हम बात करने जा रहे कुम्ब राशी वालों की कुम्ब राशी वालों का 12 जून दिन बुद्वार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुम्ब राशी वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशकबरिया मिलने वाली है तो दोस्तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताएंगे कुम्बराशी वालों का पारिवरिक जीवन कैसा रहीगा उनका बिजनेस वैपार कैसा चलीगा उनका प्रीम संबंध कैसा रहीगा और साथ इसाथ उनका स्वास्त कैसा रहीगा तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आज का संपुन राशी फर बताएंगे अगर दोस्तो आपकी भी कुम्बराशी है तो इस वीडियो को पूरा देखे दोस्तो आज बुद्वार है गड़पती महराज का दिने अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की, आज का पंचांग है 12 जून 2024 दिन बुधवार, आज के तीथी है स्रश्टी, आज का नच्छत्र है मगगा नच्छत्र, पच चल रहा है शुकल पच, आज सूरी उदाई होंगे, सुबे 5 बच के 23 मिनट पे, सूरी आस्ते हों मिनट तक रहीगा, अगर दोस्तों कोई सुब काम करना है, तो इसी समय करें, आपके लिए सुब रहीगा, और साथ ही साथ, आज का सुब समय है, साम 5 बच के 27 मिनट से, साम 6 बच के 23 मिनट पे, दोस्तों, आज आपका लकी नंबर है 6, और लकी कलर है लाल, अब बात करते है दोस्तों, आज के चानक के नीती ग्यान के बारे में, चानक किजी कहते हैं, कभी भी सिर्फ सुनी हुई बातों की वज़ा से, किसी को गलत ना समझे, जी हाँ दोस्तों, हम कर्म करने में मनमान कर सकते हैं, लेकिन कर्म का फल भोगने में नहीं, हम जैसे कर्म करते हैं, वैसे ही फल भी मिलता है सुक्सानती चाहते हैं तो अपने निन्ने दूसरों को देख कर नहीं बल्कि अपनी परिस्थिती को देख कर लें कि सभी की परिस्थिती अलग-अलग होती है जो लोग रिस्तों में जित करते हैं उनके रिस्ते बिगड़ जाते हैं रिस्तों में प्रेम बनाए रखने के लिए अपनी जित छोड़ देनी चाहिए दोस्तों रिस्तों में गलत फैमियों ज़्यादा समय तक नहीं रहनी चाहिए वरना रिस्ते तूट सकते हैं गलत फैमियों को जल से जल दूर कर लेना चाहिए अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुम्बर आशी फल के बारे में कैसा रहीगा आपका आज का दिन आई जानते हैं तो दोस्तों या हसी की चमक से उजला दिन रहने वाला है जब जाज़तर चीजे आपके मने के मताबिक होंगी आर्थिक जीवन की स्थिति आज अच्छी नहीं कही जा सकती आज आपको अपनी बचत करने में भी मुश्किल आ सकती आपसी संबाद और सहयोग आपके और आपके जीवन साथ ही के बिछ रिष्टे को मजबूत बनाए जिन्देगी में एक नया मूड़ा सकता है जो प्यार रुमैंस को नई दिशा देगा बड़े वैपारिक लेन दिन करते वक्त अपनी भावनाव पर काबू रखे बिना किसी को बताए आज आप अकेले वक्त बिताने घर से बाहर जा सकते हैं लेकिन आप अकेलों तो होंगे परंतु सांत नहीं आपके दिल में आज के दिन कई चिंताएं होंगी ब्यवाहिक जीवन को अधिक सुक्मे बनाने के आपके प्रियास उमीज से स्यादा रंग लाएंगे आपको मुम्किन है कि आपकी मुलाकात अपने पुराने मित्र से हों जहां आपको पैसे खर्च करने पड़ जाएं ऐसे में पैसों का इस्तिमाल करते वक्त सावधान रही दोस्तों आपका रुजहान परिवार की तरफ बहुत रहेगा उससे भी ज्यादा आपकी माता की तरफ आज आप अपने घर की सासज्जा पर खर्च कर सकते हैं अत्वर रेनोवेशन का काम सुरू करवा सकते हैं जीवन में कुछ चेंज लाने के लिए आप बाहर खाना अभी ओडर कर सकते हैं फिर देखिए आपके अपनों के चहरे की मुस्कुराहट कैसे आपके मन को प्रशन निता देगी दोस्तों ध्यान रहे आज आप स्रिजनात्मक महसूस करेंगे और बहुत सारे कामों के लिए स्वयम को तयार पाएंगे हाला कि आपको यह वास्तविक भाय रहेगा कि दूसरे क्या स्वोचेंगे और क्या कहेंगे वस्तुता आपको यह समझना चाहिए कि सही नजरिये से आधा काम तो बिना किये हो जाता है यदे पिस्तिरनात्मक और जापुन रहने के बावजुद आपका आत्मे विश्वास आज साथ नहीं देगा इसी बीज दोस्तों पुरानी समस्या सुलजने से राहत मिलेगी प्रवपटी के कामों में परिशानी आएगी प्रन्तु अपनी योग्यत और प्रतिवशे आप परिशानी असुलजा देगे दुखत समचार मिल सकता है पैसयों का लेंदुन अत्यन सावधान इसे करे संबंध खराब हो सकते हैं थोड़ा समय एकांत में या किसी धार्मिक जगह पर बिताने से सुकून मिलेगा कर्मिचारियों की गतिवीधियों को नजर अंदाज ना करे आपकी व्यवसाइक कारप्रनाली लीख हो सकती है सरकारी नौकणी वाले लोग जनता के साथ सावधानी से ब्यवहार करे मानहानी की आशर करे पति-पत्नी के मद्य सामन जस्से रहेगा घर का माहौल सुखद रहेगा प्रेम संबंध में अधिक समय बरवाद करना आपके जीवन को नीच ले जा सकते है अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइब की आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आई ये जानते हैं तो दोस्तों आज आप दोनों के बीच में हैंकार आ सकते है प्रेम जिससे आप दोनों की बीच दूरिया बढ़ सकती है यदि आपका लव पार्टनर आप से किसी बात पर नराज है तो उसकी नराजगी को दूर करने का प्रियास करे आपका रुख अपनी लेब लाइब के प्रती काफी नरम है फिर भी आपको कई बार ऐसे स्थीतियों का सामना करना पड़ जाता है जहां लोगों की बाते और भावनाएं आपको सची नहीं लगती आप ऐसे लोगों से बहुत प्रभावित नहीं होंगे इसलिए ऐसे लोगों से आपको सच्चे प्यार की उमीद करनी भी नहीं चाही हाँ वे आपके अच्छे दोस्त जरूर बन सकते अब बात करें दोस्तों आपके आज के वैपार और केरियर की तो दोस्तों अगर आपका कारे स्थान या ओफिश है तो आपको आज किसी साकर्मी के कारण अपने सेनियर्स या बोस से डाट पड़ सकती है इसलिए थोड़ा सतर्क रहें और काम करें कुछ दिनों से आपके कारे छेत्र में चीजे आपके अनुसार नहीं चल रही थी परन्तु आपको सुधार आने की उमीद है आपको ये याद रखना होगा कि कारे छेत्र के मित्रों के साथ मैत्रे पुन बेवहार रखने से आप सांती से काम में सामन जस्ति स्थापित कर सकते हैं तो दोस्तो ये था अज का कुम्ब राशी का राशी फन रोज की कुम्ब राशी देखने के लिए आप मारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन आल पर सिलेक्ट करें आपका दिन सुभ हो नमस्त दोस्तो राधिकिष्णा